नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम CPCT exam September 2022 के लिए Computer के इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह हमारा CPCT exam September 2022 के लिए पार्ट नंबर 13 है, तेरहवें नंबर का वीडियो है। इस वीडियो में हम Computer से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यदि आप CPCT exam की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल से जुड़कर आप रेगुलर CPCT exam के लिए Computer के क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं, क्योंकि हमारे चैनल पर CPCT exam के लिए रेगुलर वीडियोस को अपलोड किया जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो का। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, Computer के द्वारा प्रदान किए गए रिजल्ट को क्या कहा जाता है? Computer सिस्टम के द्वारा जो हमें रिजल्ट दिया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? Computer system input, process, output और स्टोरेज के कॉन्सेप्ट पर वर्क करता है। हम Computer सिस्टम में डेटा को इनपुट करते हैं, डेटा को हम इनपुट करते हैं डेटा को। Computer सिस्टम इस डेटा को प्रोसेस करता है और प्रोसेस करने के बाद हमें जो रिजल्ट देता है वह कहलाता है आउटपुट। आउटपुट Computer के द्वारा दिए गए रिजल्ट को आउटपुट कहा जाता है। इस आउटपुट को हम Computer की मेमोरी में स्टोर करके रख सकते हैं। तो computer system input, process, output, storage के कॉन्सेप्ट पर वर्क करता है। यहां पर हम डेटा को इनपुट करते हैं, Computer सिस्टम डेटा को प्रोसेस करता है। प्रोसेस करने के बाद जो हमें रिजल्ट मिलता है उसे कहा जाता है आउटपुट, और आउटपुट को हम मेमोरी में स्टोर करके रख लेते हैं। तो यहां पर हमसे पूछा गया है Computer के द्वारा प्रदान किए गए रिजल्ट को क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है आउटपुट। Computer हमें जो रिजल्ट देता है उसे कहा जाता है आउटपुट। और Computer में हम डेटा को भेजने के लिए इनपुट का यूज करते हैं, इनपुट का यूज। तो डेटा Computer में भेजने के लिए इनपुट का यूज किया जाता है और Computer से प्राप्त जो रिजल्ट होता है उसे आउटपुट कहा जाता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, Computer के द्वारा प्रदान किए गए रिजल्ट को आउटपुट कहा जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैश मेमोरी कहां वर्क करती है? कैश मेमोरी CPCT के एग्जाम में कैश मेमोरी का एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। यह CPCT exam के लिए एक इंपोर्टेंट टॉपिक है। कैश मेमोरी जो कि रैम और सीपीयू के बीच में वर्क करती है, रैम और सीपीयू के बीच में वर्क करती है। कैश मेमोरी Computer सिस्टम में सेकंड नंबर की फास्टेस्ट मेमोरी होती है। Computer के अंदर सबसे छोटी और सबसे फास्ट मेमोरी होती है रजिस्टर। यदि आपसे कभी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि Computer सिस्टम में सबसे छोटी और फास्ट मेमोरी क्या होती है, तो वह होती है रजिस्टर।
और रजिस्टर के बाद जो सेकंड नंबर पर फास्ट मेमोरी होती है वह होती है कैश मेमोरी। यदि आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कंप्यूटर में सबसे फास्ट मेमोरी कौन सी होती है तो वह होगा रजिस्टर। लेकिन यदि ऑप्शन में रजिस्टर नहीं दिया गया है तो आंसर होगा हमारा कैश मेमोरी, क्योंकि यह सेकंड नंबर की सबसे फास्ट मेमोरी होती है। कंप्यूटर सिस्टम में सबसे छोटी और सबसे फास्ट मेमोरी होती है रजिस्टर, और रजिस्टर के बाद जो सेकंड नंबर की फास्टेस्ट मेमोरी होती है वह होती है कैश मेमोरी, जो कि रैम और सीपीयू के बीच में वर्क करती है। रैम के डेटा को सीपीयू तक भेजने के लिए और सीपीयू के डेटा को रैम तक भेजने के लिए कैश मेमोरी वर्क करती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, between RAM and CPU. Cache memory RAM और सीपीयू के बीच में वर्क करती है, जो कि एक फास्ट मेमोरी होती है, लेकिन यह रजिस्टर से स्लो होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। निम्न में से कौन एक लॉजिक गेट नहीं है? निम्न में से कौन एक लॉजिक गेट नहीं है? यह क्वेश्चन डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स से, कंप्यूटर आर्किटेक्चर सब्जेक्ट से लिया गया है। कंप्यूटर सिस्टम में कई प्रकार के लॉजिक गेट यूज किए जाते हैं, जिनको आपने फिजिक्स केमिस्ट्री में भी पढ़ा होगा। Logic gate, AND gate, OR gate, NOT gate, XOR gate, इस प्रकार के मल्टीपल गेट होते हैं जो कि बाइनरी डेटा को ट्रांसफर करने के लिए यूज किए जाते हैं। कंप्यूटर सिस्टम केवल बाइनरी डेटा पर वर्क करता है, जीरो वन पर वर्क करता है। बाइनरी डेटा को ट्रांसफर करने के लिए लॉजिक गेट का यूज किया जाता है। लॉजिक गेट कई प्रकार के होते हैं, AND gate, OR gate, NOT gate, NAND gate, NOR gate, XOR gate, लेकिन फिक्स गेट नहीं होता है। हमसे यहां पर पूछा गया है निम्न में से कौन एक लॉजिक गेट नहीं होता है, तो दिए गए ऑप्शन में से जो फिक्स गेट है वह कोई लॉजिक गेट नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, AND और एक्सॉर, यह तीनों गेट होते हैं लेकिन फिक्स गेट नहीं होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? यह क्वेश्चन कोडिंग से, प्रोग्रामिंग से लिया गया है। जब हम कोई प्रोग्राम बनाते हैं, कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं, तो हम जो प्रोग्राम बनाते हैं, हम जो कोडिंग करते हैं, वह हाई लेवल लैंग्वेज में करते हैं। हाई लेवल लैंग्वेज मतलब ऐसी लैंग्वेज जो जनरल इंग्लिश लैंग्वेज के समान होती है। हाई लेवल लैंग्वेज जो कि यूजर समझता है लेकिन कंप्यूटर सिस्टम समझता है Low level language. Low level language मतलब बाइनरी लैंग्वेज, जिसे जीरो वन की लैंग्वेज भी कहा जाता है। तो हाई लेवल लैंग्वेज में जो प्रोग्राम बनाया जाता है, जो कोड लिखा जाता है, उसे कहा जाता है source code. Source code high level language में बनाए गए प्रोग्राम को सोर्स कोड कहा जाता है। यूजर बनाता है प्रोग्राम हाई लेवल लैंग्वेज में, लेकिन कंप्यूटर समझता है लो लेवल लैंग्वेज में। तो इस हाई लेवल लैंग्वेज के प्रोग्राम को हमें लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करना होता है, जिसके लिए कंपाइलर और इंटरप्रेटर का यूज किया जाता है। कंपाइलर और इंटरप्रेटर, यह दोनों सॉफ्टवेयर हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करते हैं। बट कंपाइलर एक साथ कंप्लीट प्रोग्राम को हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में बदल देता है, जबकि इंटरप्रेटर प्रोग्राम को line by line high level language से लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। यहां पर हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को कहा जाता है सोर्स कोड, जिसको लो लेवल लैंग्वेज में बदलना होता है, जिसके लिए कंपाइलर और इंटरप्रेटर सॉफ्टवेयर यूज किए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। गूगल क्रोम में ओपन किसी वेब पेज को मैक्सिमम कितने परसेंट तक जूम किया जा सकता है? गूगल क्रोम जो कि एक वेब ब्राउजर होता है, वेब ब्राउजर जो कि हमें वेब पेज या वेबसाइट को ओपन करने की सुविधा देता है। वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसका यूज वेब पेज या वेबसाइट को ओपन करने के लिए यूज किया जाता है। तो गूगल क्रोम एक वेब ब्राउजर है। वेब ब्राउजर में यदि हमने कोई वेब पेज ओपन करके रखा है तो हम उसको मैक्सिमम कितने परसेंट तक जूम कर सकते हैं, कितना बड़ा करके उसको देख सकते हैं। यहां पर आपको दो क्वेश्चन तैयार करने हैं। गूगल क्रोम में किसी वेब पेज को मैक्सिमम 500% तक, 500 मतलब 500% तक जूम किया जा सकता है और मिनिमम 25% तक जूम किया जा सकता है। गूगल क्रोम वेब ब्राउजर में यदि कोई वेब पेज ओपन है तो आप उस स्क्रीन को 500% तक जूम कर सकते हो और न्यूनतम कम से कम 25% तक जूम कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन के साथ हमने दो क्वेश्चन तैयार करे। गूगल क्रोम में मैक्सिमम जूम परसेंट होता है 500 और मिनिमम होता है 25%। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें दो बाइनरी नंबर दिए गए हैं और हमें दोनों बाइनरी नंबर को ऐड करके आंसर बताना है क्या होगा। यह क्वेश्चन बाइनरी एडिशन का क्वेश्चन है, बाइनरी एडिशन। अब cpct के एग्जाम में कंप्यूटर नंबर सिस्टम से, बाइनरी अर्थमेटिक ऑपरेशन से, कॉम्प्लीमेंट से कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यह जो क्वेश्चन हमें दिया गया है यह बाइनरी एडिशन का क्वेश्चन है, बाइनरी एडिशन का। कंप्यूटर सिस्टम केवल बाइनरी नंबर पर वर्क करता है, बाइनरी डिजिट पर वर्क करता है, जो कि होती है जीरो एंड वन। तो बाइनरी नंबर को ऐड करना कहलाता है बाइनरी एडिशन, जिसके लिए कुछ रूल्स यूज किए जाते हैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत ही आसान है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। आपको केवल इसके चार नियम याद करने हैं। यदि आपको कोई भी बाइनरी एडिशन करना है तो उसके चार नियम होते हैं। जब हम जीरो में जीरो को ऐड करेंगे तो आंसर हमें जीरो प्राप्त होगा। जब हम जीरो में वन को ऐड करेंगे तो हमें आंसर वन प्राप्त होगा। जब हम वन में जीरो को ऐड करेंगे तो भी आंसर हमें वन प्राप्त होगा। लेकिन जो लास्ट रूल्स है इसको ध्यान से समझना होता है। जब हम वन में वन को ऐड करेंगे तो आंसर हमें जीरो प्राप्त होगा और एक कैरी भी प्राप्त होती है जो हम आगे वाले नंबर पर ट्रांसफर कर देते हैं। यहां पर यह चार हमारे बाइनरी एडिशन के रूल्स हैं जिनको यूज करके आप कोई भी बाइनरी एडिशन बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। पहला रूल्स है जीरो में जीरो को ऐड करेंगे तो जीरो प्राप्त होगा, जीरो में वन को ऐड करेंगे तो वन प्राप्त होगा, वन में जीरो को ऐड करेंगे तो भी वन प्राप्त होगा, लेकिन वन में वन को ऐड करने पर आंसर आएगा जीरो प्लस हमें एक कैरी प्राप्त होगी जो हम आगे वाले नंबर पर ट्रांसफर कर देंगे। इन चार नियम को यूज करते हुए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। पहला नंबर है हमारा वन वन जीरो वन, दूसरा नंबर है हमारा वन जीरो जीरो जीरो। इनको हमें प्लस करना है, जोड़ना है, तो यहां से हम एडिशन करना स्टार्ट करेंगे। वन प्लस जीरो, पहले हमें वन में जीरो जोड़ना है तो आंसर क्या प्राप्त होगा, वन प्राप्त होगा। फिर हमें जीरो में जीरो जोड़ना है तो जीरो प्राप्त होगा। फिर हमें वन में जीरो जोड़ना है तो वन प्राप्त होगा। अब यहां पर हमें वन में वन जोड़ना है, एक में एक जोड़ना है। जब एक में एक जुड़ेगा तो आंसर तो आएगा जीरो, प्लस एक कैरी आएगी जो हम आगे वाले नंबर पर भेजेंगे, लेकिन आगे कोई नंबर नहीं है तो इस कैरी को हम यहां पर लिख देंगे। यह हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया, हमारा आंसर आ गया। आप देख सकते हैं बाइनरी एडिशन को सॉल्व करना कितना आसान होता है। आपको केवल यह चार नियम याद रखने हैं, आप कोई भी बाइनरी एडिशन बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा आंसर होगा वह होगा ऑप्शन नंबर ए 10101, यह हमारा आंसर होगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। Next question MS Word software से लिया गया है। एमएस वर्ड में पेज ब्रेक के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? एमएस वर्ड जो कि एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होता है जिसमें हम डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं, टाइपिंग करते हैं, फॉर्मेटिंग करते हैं। एमएस वर्ड में यदि हमें पेज ब्रेक करना है तो कौन सी शॉर्टकट की यूज की जाती है? पेज ब्रेक का मतलब होता है एक पेज की इंफॉर्मेशन को दूसरे पेज पर ट्रांसफर करना। यदि हमारे पास एक पेज है, अभी इस पेज पर हमने कुछ लाइन टाइप करी हैं, फॉर एग्जाम्पल हमने चार लाइन टाइप करी हैं, अब हमें थर्ड लाइन से तीसरे नंबर की लाइन से मैटर को दूसरे पेज पर भेजना है, तो हम तीसरी लाइन पर कर्सर रखेंगे और कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एंटर को प्रेस करेंगे, कंट्रोल प्लस एंटर। ऐसा करने से जो थर्ड लाइन और फोर्थ लाइन है वह पेज नंबर सेकंड पर ट्रांसफर हो जाएगी। तो एक पेज की इंफॉर्मेशन को एक से ज्यादा पेज में डिवाइड करने के लिए पेज ब्रेक ऑप्शन का यूज किया जाता है। पेज ब्रेक के द्वारा आप अपनी फाइल में एक ब्लैंक पेज भी ऐड कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा control plus enter. Page break के लिए एमएस वर्ड में control plus enter shortcut की का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस एक्सेल में रैप टेक्स्ट की क्या शॉर्टकट की होती है? एमएस एक्सेल में रैप टेक्स्ट की क्या शॉर्टकट की होती है? रैप टेक्स्ट, यहां पर आपको दो तीन क्वेश्चन तैयार करने हैं। रैप टेक्स्ट एक ऐसा फीचर है जो एक्सेल के सिंगल सेल में, एक सेल में मल्टीपल लाइन का टेक्स्ट टाइप करने की सुविधा देता है। जब आप एमएस एक्सेल के सेल में कोई बड़ा टेक्स्ट टाइप करते हैं तो आपने देखा होगा वह टेक्स्ट सेल से बाहर चला जाता है, क्योंकि एक्सेल के एक सेल में बाय डिफॉल्ट सिंगल लाइन का टेक्स्ट टाइप होता है। लेकिन यदि आपको एक्सेल के किसी सेल में दो तीन लाइन का टेक्स्ट टाइप करना है तो उसके लिए आप रैप टेक्स्ट ऑप्शन यूज कर सकते हैं, जो कि सिंगल सेल में मल्टीपल लाइन का टेक्स्ट टाइप करने की सुविधा प्रदान करता है। इसकी शॉर्टकट की होती है alt plus enter. Alt plus enter से हम एमएस एक्सेल में रैप टेक्स्ट को यूज कर सकते हैं। इसको हम प्रैक्टिकली देखते हैं एमएस एक्सेल सॉफ्टवेयर पर। हमने एमएस एक्सेल सॉफ्टवेयर को ओपन किया। जब हम एमएस एक्सेल में किसी भी सेल में डेटा को टाइप करते हैं, एक बड़ा कंटेंट टाइप करते हैं, तो वह सेल से बाहर चला जाता है। फॉर एग्जाम्पल हमने लिखा स्टूडेंट नेम, तो आप देख सकते हैं सेल हमारा छोटा है, डेटा बड़ा है, तो हमारा जो डेटा होता है वह सेल से बाहर चला जाता है। इसी प्रकार से यदि हम लिखें नेम ऑफ स्टूडेंट, तो हमारा कंटेंट सेल से बाहर चला जाता है। ऐसी कंडीशन में यदि हमें एक ही सेल में मल्टीपल लाइन का टेक्स्ट टाइप करना है तो रैप टेक्स्ट नाम का ऑप्शन यूज किया जाता है, जिसकी शॉर्टकट की होती है ऑल्ट प्लस एंटर। आपको जहां से लाइन चेंज करनी है वहां पर कर्सर रखें और ऑल्ट के साथ एंटर को प्रेस करें। यह कहलाता है रैप टेक्स्ट, जो कि सिंगल सेल में मल्टीपल लाइन का टेक्स्ट टाइप करने की सुविधा प्रदान करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, alt plus enter से हम रैप टेक्स्ट को यूज कर सकते हैं और यह फीचर सिंगल सेल में मल्टीपल लाइन का टेक्स्ट टाइप करने की सुविधा प्रदान करता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑल्ट शिफ्ट कंट्रोल ब्लैंक की के एग्जाम्पल हैं। यह क्वेश्चन कीबोर्ड से संबंधित है। कीबोर्ड में कई प्रकार की की होती हैं, उनमें से कुछ की हैं ऑल्ट की, शिफ्ट की और कंट्रोल की। यह किस प्रकार की की होती हैं हमें यहां पर बताना है। ऑल्ट, शिफ्ट और कंट्रोल मॉडिफायर की कहलाती है। मॉडिफायर की, मॉडिफायर की मतलब ऐसी की जो अदर की की वर्किंग को चेंज कर देती हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप कीबोर्ड से ए को प्रेस करेंगे तो ए टाइप होगा, लेकिन यदि आप ए को कंट्रोल के साथ प्रेस करेंगे तो वह सिलेक्ट ऑल की शॉर्टकट की बन जाती है, कंट्रोल ए। इसी प्रकार से यदि आप सी को प्रेस करेंगे तो सी टाइप होगा, लेकिन यदि आप सी को कंट्रोल के साथ प्रेस करो तो वह कॉपी का काम करने लगता है। मतलब वह की जो अदर की की वर्किंग को चेंज कर देती हैं, अदर की की वर्किंग को बदल देती हैं, वह कहलाती है मॉडिफायर की, मॉडिफाइड कर देती हैं। जनरली इन तीनों की का यूज शॉर्टकट की के साथ किया जाता है, शॉर्टकट की बनाने में किया जाता है। यह तीनों मॉडिफायर की हैं जो किसी और की की वर्किंग को चेंज कर देती हैं। नेविगेशन की वह कहलाती हैं जो डॉक्यूमेंट में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए यूज की जाती हैं, जैसे कि एरो की, होम की, एंड की, page up, page down. Toggle की वह कहलाती हैं जो एक बार प्रेस करने पर ऑन होती हैं, दोबारा प्रेस करने पर ऑफ होती हैं, जैसे कि कैप्स लॉक। और फंक्शन की हमारे कीबोर्ड में 12 होती हैं, 12 होती हैं, जो कि F1 से लेकर F12 तक होती हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, alt shift और कंट्रोल मॉडिफायर की के एग्जाम्पल होते हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आईपी वर्जन 6 में एड्रेस की साइज क्या होती है। यह टॉपिक, यह क्वेश्चन CPCT के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि CPCT के एग्जाम में आईपी एड्रेस से संबंधित एक दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। यहां पर आपको 5-6 क्वेश्चन तैयार करने मिलेंगे। पहला क्वेश्चन होगा आईपी का फुल फॉर्म क्या होता है। आईपी का फुल फॉर्म, आईपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। आईपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। फिर आपसे पूछा जा सकता है आईपी एड्रेस क्या होता है। आईपी एड्रेस, आईपी एड्रेस किसी कंप्यूटर का एक यूनिक एड्रेस होता है जिसके द्वारा उस कंप्यूटर को नेटवर्क में पहचाना जाता है। नेटवर्क में किसी कंप्यूटर को आइडेंटिफाई करने के लिए, पहचानने के लिए आईपी एड्रेस का यूज किया जाता है। आईपी के दो वर्जन हैं, जो आईपी प्रोटोकॉल है इसके दो वर्जन हैं, आईपी वर्जन 4 और आईपी वर्जन 6। आईपी वर्जन 4 होता है, आईपी वर्जन 6 होता है। आपसे पेपर में पूछा जा सकता है आईपी के कितने वर्जन हैं, तो आईपी के दो ही वर्जन हैं, IP version 4, IP version 6। IP version 4 में जो आईपी एड्रेस होता है उसकी साइज होती है 32 बिट।
32 बिट्स। और हमसे यहां पर पूछा गया है आईपी वर्जन 6 में एड्रेस की साइज कितनी होती है, तो वह होती है 128 बिट, 128 बिट्स। आईपी वर्जन 6 में आईपी एड्रेस की साइज होती है 128 बिट्स और आईपी वर्जन 4 में होती है 32 बिट्स। एक क्वेश्चन और आपसे पूछा जा सकता है कि आईपी एड्रेस की कितनी क्लास हैं, तो आईपी एड्रेस की टोटल अभी 5 क्लास हैं, जो कि क्लास ए से लेकर क्लास ई तक हैं। Class A, class B, class C, class D और क्लास ई। तो आईपी एड्रेस से संबंधित जो भी क्वेश्चन हो सकते हैं उन सभी क्वेश्चन को हमने यहां पर डिस्कस किया है। यहां हमसे पूछा गया है आईपी वर्जन 6 में एड्रेस की साइज क्या होती है, तो वह होती है 128 बिट्स। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है पावर पॉइंट में किसी ऑब्जेक्ट पर एनिमेशन सेट करने के लिए किस टैब का उपयोग किया जाता है। पावर पॉइंट में किसी ऑब्जेक्ट पर एनिमेशन सेट करने के लिए किस टैब का उपयोग किया जाता है। पावर पॉइंट जो कि एक प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसका यूज प्रेजेंटेशन क्रिएट करने के लिए किया जाता है। एक प्रेजेंटेशन में मल्टीपल स्लाइड होती हैं। स्लाइड मतलब पावर पॉइंट का पेज। पावर पॉइंट में जो प्रेजेंटेशन बनाई जाती है उसमें बहुत सारी स्लाइड हो सकती हैं, मल्टीपल स्लाइड हो सकती हैं। स्लाइड मतलब पावर पॉइंट का पेज। स्लाइड पर ऑब्जेक्ट क्रिएट किए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने कोई टेक्स्ट लिखा है, फॉर एग्जाम्पल हमने कोई इमेज इंसर्ट करी है, हमने कोई टेबल बनाई है, तो वह कहलाते हैं स्लाइड के ऑब्जेक्ट। यदि हमें इन स्लाइड के ऑब्जेक्ट पर कोई इफेक्ट सेट करना है तो उसके लिए एनिमेशन का यूज किया जाता है। एनिमेशन का यूज स्लाइड के ऑब्जेक्ट पर इफेक्ट सेट करने के लिए किया जाता है। और हमसे यहां पर पूछा गया है यदि हमें एनिमेशन सेट करना है तो कौन सा टैब यूज किया जाएगा। एनिमेशन से संबंधित सभी ऑप्शन एनिमेशन टैब में ही होते हैं। पावर पॉइंट में एक टैब होता है एनिमेशन टैब, जो कि हमें एनिमेशन से संबंधित सभी प्रकार के फीचर्स प्रोवाइड करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, animation tab. Power point में किसी ऑब्जेक्ट पर एनिमेशन सेट करने के लिए एनिमेशन टैब का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्सेल में डेटा की रिपोर्ट जनरेट करने के लिए किस ऑप्शन का उपयोग किया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एमएस एक्सेल में यदि हमें टेबल के डेटा की रिपोर्ट जनरेट करनी है तो हम कौन सा ऑप्शन यूज करेंगे। एमएस एक्सेल जो कि एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है जो डेटा को रो और कॉलम में स्टोर करने की, रिप्रेजेंट करने की सुविधा प्रदान करता है।
जब हम एमएस एक्सेल में कोई टेबल बनाते हैं और यदि हमें उस टेबल की कोई रिपोर्ट जनरेट करनी है, हमें उस टेबल का कोई एनालिसिस करना है, तो एक रिपोर्ट बनानी होगी। यह क्वेश्चन आपसे इस प्रकार भी पूछा जा सकता है कि एक्सेल में डेटा की समरी प्राप्त करने के लिए किस ऑप्शन का यूज किया जाता है, या निम्न में से कौन एक डेटा समराइजेशन टूल है। वह होता है पाइवट टेबल। एमएस एक्सेल का एक बहुत ही पावरफुल फीचर है पाइवट टेबल, जो कि किसी टेबल की रिपोर्ट जनरेट करने के लिए, किसी टेबल की समरी प्राप्त करने के लिए यूज की जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, pivot table. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक इंपैक्ट प्रिंटर है? निम्न में से कौन एक इंपैक्ट प्रिंटर है? प्रिंटर जो कि एक आउटपुट डिवाइस होता है, जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रिंटर को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, कुछ होते हैं इंपैक्ट प्रिंटर, कुछ होते हैं non impact printer. Impact printer वह कहलाते हैं जो प्रिंटिंग करते समय अपना इंपैक्ट दिखाते हैं, मतलब आवाज ज्यादा करते हैं, साउंड अधिक करते हैं, वह कहलाते हैं इंपैक्ट प्रिंटर। जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर प्रिंटिंग करते समय कम आवाज करते हैं, कम साउंड करते हैं, वह कहलाते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। तो यहां पर हमसे पूछा गया है निम्न में से कौन एक इंपैक्ट प्रिंटर है। इंपैक्ट प्रिंटर मतलब वह प्रिंटर जिसकी स्पीड स्लो होगी, जो प्रिंटिंग करते समय साउंड ज्यादा करेगा, जिसकी प्रिंटिंग क्वालिटी लो होगी, खराब होगी, वह कहलाते हैं इंपैक्ट प्रिंटर। वह होगा हमारा dot matrix printer. Laser printer, inkjet printer और थर्मल प्रिंटर, यह तीनों ही नॉन इंपैक्ट प्रिंटर हैं, लेकिन डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर एक इंपैक्ट प्रिंटर होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, dot matrix printer एक इंपैक्ट प्रिंटर होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्डपैड सॉफ्टवेयर में क्रिएट होने वाली फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है? वर्डपैड सॉफ्टवेयर में क्रिएट होने वाली फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है? एक्सटेंशन यह रिप्रेजेंट करता है कि कोई फाइल किस प्रकार की है, कोई फाइल किस प्रकार के सॉफ्टवेयर में बनाई गई है, यह रिप्रेजेंट करता है एक्सटेंशन। हर सॉफ्टवेयर का अपना एक फिक्स एक्सटेंशन होता है। हमसे यहां पर पूछा गया है वर्डपैड सॉफ्टवेयर का एक्सटेंशन क्या होता है, तो वर्डपैड सॉफ्टवेयर का एक्सटेंशन होता है dot R T F, dot R T F, rich text format, rich text format. इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। यहां पर आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है, जो dot T X T extension है, यह नोटपैड सॉफ्टवेयर का होता है। नोटपैड में बनने वाली फाइल का एक्सटेंशन होता है dot T X T, WordPad में बनने वाली फाइल का एक्सटेंशन होता है डॉट आर टी एफ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जावा एक ब्लैंक का एग्जाम्पल है। जावा एक ब्लैंक का एग्जाम्पल है। जावा क्या है? फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज है, सेकंड जनरेशन लैंग्वेज है, या हाई लेवल लैंग्वेज है, या बाइनरी लैंग्वेज है। फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज और बाइनरी लैंग्वेज दोनों एक ही होती हैं। फर्स्ट जनरेशन की लैंग्वेज है बाइनरी लैंग्वेज, जिसे मशीन लैंग्वेज भी कहा जाता है, जीरो वन की लैंग्वेज भी कहा जाता है। फर्स्ट जनरेशन की जो लैंग्वेज है वह बाइनरी लैंग्वेज है, मशीन लैंग्वेज है, जिसे जीरो वन की लैंग्वेज भी कहा जाता है। सेकंड जनरेशन की लैंग्वेज है असेंबली लैंग्वेज, तो हमारा आंसर होगा यहां पर हाई लेवल लैंग्वेज। जावा एक हाई लेवल लैंग्वेज का एग्जाम्पल है। C, C plus plus, Pascal, COBOL, Java, यह सभी हाई लेवल लैंग्वेज होती हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीबीएमएस टेबल में रो को ब्लैंक भी कहा जाता है। यह क्वेश्चन डीबीएमएस से लिया गया है। डीबीएमएस जिसका फुल फॉर्म होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो डेटाबेस को बनाने की, मैनेज करने की, डेटाबेस पर ऑपरेशन परफॉर्म करने की सुविधा प्रदान करता है। जैसे कि एमएस एक्सेस, माईएसक्यूएल, ओरेकल, यह सभी डीबीएमएस सॉफ्टवेयर होते हैं। एक डेटाबेस के अंदर मल्टीपल टेबल होती हैं। एक डेटाबेस के अंदर मल्टीपल टेबल होती हैं। टेबल में मल्टीपल रो और कॉलम होते हैं। हमसे यहां पर पूछा गया है कि डीबीएमएस में जो टेबल बनती है उस टेबल की रो को क्या भी कहा जाता है? फील्ड, एट्रीब्यूट, टपल या कॉलम। तो टेबल में जो रो होती है उसे टपल भी कहा जाता है, टपल या रिकॉर्ड भी कहा जाता है। टेबल में जो रो होती हैं उन्हें टपल या रिकॉर्ड कहा जाता है, जबकि टेबल के कॉलम को फील्ड या एट्रीब्यूट कहा जाता है। टेबल के कॉलम को फील्ड या एट्रीब्यूट कहा जाता है, रो को टपल या रिकॉर्ड कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C. DBMS table में रो को टपल भी कहा जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीडेक कंपनी के द्वारा किस सीरीज के सुपर कंप्यूटर को बनाया जाता है? सीडेक कंपनी के द्वारा किस सीरीज के सुपर कंप्यूटर को बनाया जाता है? यहां पर आपको तीन चार क्वेश्चन तैयार करने हैं। सीडेक कंपनी के द्वारा परम सीरीज के सुपर कंप्यूटर को बनाया जाता है। परम सीरीज के, परम इंडिया का एक सुपर कंप्यूटर है जो कि सीडेक कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। सीडेक कंपनी के द्वारा परम सीरीज के सुपर कंप्यूटर को बनाया जाता है। आपसे ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि इंडिया में बनाया गया पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था? तो इंडिया में बनाया गया पहला सुपर कंप्यूटर था परम 8000, जो कि सीडेक कंपनी ने बनाया था।
यहां पर आपसे परम का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है। परम का फुल फॉर्म होता है पैरेलल मशीन। पैरेलल मशीन मतलब समांतर रूप से कई काम को करने में सक्षम होता है। तो सीडेक कंपनी परम सीरीज के सुपर कंप्यूटर को बनाती है। परम 8000 पहला सुपर कंप्यूटर था इंडिया का। और आपसे सीडेक का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है। सीडेक का फुल फॉर्म, सीडेक का फुल फॉर्म होता है centre for development of advanced computing, centre for development of advanced computing. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, CDAC company के द्वारा परम सीरीज के सुपर कंप्यूटर्स को बनाया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट के द्वारा ब्लैंक स्विचिंग टेक्निक का उपयोग किया जाता है। इंटरनेट के द्वारा ब्लैंक स्विचिंग टेक्निक का उपयोग किया जाता है। नेटवर्क में डेटा को ट्रांसफर करने के लिए स्विचिंग टेक्निक यूज की जाती है। स्विचिंग टेक्निक जो कि होती है packet switching, circuit switching, message switching. तो हमसे यहां पर पूछा गया है इंटरनेट के द्वारा कौन सी स्विचिंग टेक्निक का यूज किया जाता है। इंटरनेट यूज करता है पैकेट स्विचिंग टेक्निक का, पैकेट स्विचिंग, क्योंकि इंटरनेट में जब हम कोई एक लार्ज साइज की फाइल को ट्रांसफर करते हैं तो पहले उस फाइल को छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड किया जाता है। इन पार्ट्स को कहा जाता है डेटा पैकेट। एक एक करके फिर इन सभी पैकेट को ट्रांसफर किया जाता है। तो इंटरनेट के द्वारा पैकेट स्विचिंग टेक्निक का यूज किया जाता है, जो कि एक बड़ी फाइल को, लार्ज फाइल को पहले स्मॉल साइज के पार्ट में डिवाइड करती है, जिन्हें कहा जाता है डेटा पैकेट। फिर एक एक करके सीक्वेंस में इन सभी डेटा पैकेट को ट्रांसफर किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इंटरनेट में पैकेट स्विचिंग का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंफॉर्मेशन हाईवे किसे कहा जाता है? इंफॉर्मेशन हाईवे किसे कहा जाता है? इंफॉर्मेशन हाईवे किसे कहा जाता है? इंफॉर्मेशन हाईवे मतलब जिसका यूज करंट टाइम पर इंफॉर्मेशन को भेजने में सबसे ज्यादा किया जाता है। करंट टाइम पर इंफॉर्मेशन को, डेटा को शेयर करने के लिए सबसे ज्यादा यूज इंटरनेट का किया जाता है। इंटरनेट, इंटरनेट के द्वारा करंट टाइम पर सभी प्रकार की इंफॉर्मेशन को भेजा जाता है, इसलिए इंटरनेट को कहा जाता है इंफॉर्मेशन हाईवे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इंटरनेट को इंफॉर्मेशन हाईवे कहा जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब ब्राउजर में किसी टैब को क्लोज करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन इंटरनेट से संबंधित है।
वेब ब्राउजर में किसी टैब को क्लोज करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? वेब ब्राउजर जो कि एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसका यूज वेब पेज और वेबसाइट को ओपन करने के लिए किया जाता है। यदि हमें वेब ब्राउजर में किसी टैब को क्लोज करना है, जो भी टैब अभी हमने सेलेक्ट करके रखा है उसको क्लोज करना है, तो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का यूज किया जाता है। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू से हम सिलेक्टेड टैब को क्लोज कर सकते हैं। एक और क्वेश्चन आपको तैयार करना है, यदि आपको ब्राउजर में नया टैब ओपन करना है तो कंट्रोल प्लस टी का यूज किया जाता है। कंट्रोल प्लस टी से नया टैब ओपन होता है और कंट्रोल प्लस डब्ल्यू से टैब को क्लोज किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, control plus W से टैब को क्लोज किया जाता है। तो आज की वीडियो में हमने cpct exam के लिए 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा है। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें 3-4 क्वेश्चन और भी तैयार करने मिल जाते हैं। आप सभी क्वेश्चंस को पढ़ें, समझें। यदि आपका किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।